भुजग आसन भुजग का अर्द है नाग या कोबरा इस आसन को करते समय, आपके शरीर का ऊपरी हिस्सा जमीन से ठीक उसी तरह उठा रहता है, जैसे एक कोबरा अपना फण उठाए रहता है इस आसन को करने के लिए सबसे पहले आपको मकरासन की मुद्रा में आना होगा जिसके लिए आप जमीन पर पेट के बल लेट जाएं और अपने पैरों को एक दूसरे से दूर रखें अपने माथे को अपनी हतेलियों पर रखें और अपने शरीर को आराम दें अब मकरासन से आगे बढ़ते हुए अपने दोनों पैरों को आपस में जोड़े और अपने हाथों को सामने की ओर खीचे, अपने माथे को जमीन पर रखे, अब अपनी अहतेलियों को अपनी छाती के समीप रखते हुए अपनी कोणियों को उठाए, एक गहरी सांस लेते अपने शरीर को नाभी के हिस्से तक जमीन से उठाई धियान रखें कि आपकी कोनिया आपके शरीर के सीध में रहें और आपके पैर इस तरह तने हुए हो कि आपकी कमर पर अत्याधिक तनाव महसूस ना हो इस थिती में सामाने रूप से सांस लें और छोड़ें और 15 से 30 सेकेंड तक रहें इस आसन को नियमित रूप से करने पर पीच दर्द में आराम मिलता है भुजंग आसन पेट की चरबी को घटाता है और कब्स की परेशानी से मुक्ति दिलाता है ये आसन सांस समंधी तकलीफों को दूर करने में सहायक सिध होता है भर्निया और अलसर के रोगियों और गर्भुवती महिलाओं को ये आसन नहीं करना चाहिए यदि आपके पेट का ओपरेशन हुआ हो तो कम से कम तीन महिने तक ये आसन नहीं करना चाहिए 15 से 30 सेकेंड इस थिती में रहने के बाद सांस छोड़ते हुए धीरे से अपने शरीर के उपरी हिसे को नीचे लाते हुए अपने हाथों को सामनी की ओर खीचे और उन्हा मकरासन की मुद्रा में आने के पश्चात आराम दायक सांस ले भुजंगासन तनाव दूर करने के लिए सबसे उपयोगी आसन है इस आसन को नियमित रूप से करने पर आपका तन और मन दोनों स्वस्थ रहेंगे